जुलाई माह के अंतिम तीन दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी 29, 30 और 31 जुलाई के कुंभ राशि फल के बारे में। ये तीन दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन तीन दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या है, योग क्या बनेंगे और किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में विस्तार से मिलेगी, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले इन दिनों के तिथि, नक्षत्र, योग के बारे में बात कर लेते हैं। अभी जो 29 जुलाई का दिन है, ये दिन सोमवार का दिन है। ये सावन के दूसरा सोमवार है। कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि रहेगी और कृतिका नक्षत्र रहेगा। गण नाम का योग बना हुआ है इस दिन और चंद्रमा की जो स्थिति है वो वृषभ राशि में होगी, तो गज केसरी नाम का राजयोग भी बनेगा, जो काफी शुभ योग होता है, क्योंकि वृषभ राशि में गुरु बृहस्पति मौजूद हैं। गुरु के साथ चंद्र की युति होगी तो गज केसरी राजयोग बन जाएगा। सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में विराजमान है और इस दिन के राहुकाल का जो समय होगा ये वो समय अवधि है जिस समय अवधि में आपको किसी भी नए कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। ये सुबह सात बजकर तेईस मिनट से नौ बजकर चार मिनट तक होगी। अब 30 जुलाई का दिन, तो ये मंगलवार का दिन है और मंगलवार का दिन सावन में जो होता है वो मंगला गौरी व्रत के लिए जाना जाता है। कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि और रोहिणी नक्षत्र, वृद्धि नाम का योग बनेगा। चंद्रमा वृषभ राशि में गुरु के साथ हैं, गजकेसरी योग बना रहे हैं। सूर्य कर्क राशि में है, पुष्य नक्षत्र में। इसके अलावा सर्वार्थ सिद्धि योग भी इस दिन बना हुआ है और इस दिन के जो राहु काल का समय है वो शाम को तीन बजकर पचास मिनट से पांच बजकर बत्तीस मिनट तक। अब इस महीने का अंतिम दिन जो है 31 जुलाई। अब ये 31 जुलाई बुधवार का दिन और कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है जो कि शाम तक रहेगी 4 बजे तक। वृक्षरा नक्षत्र है इस दिन जो कि मंगल का नक्षत्र होता है और योग जो है वो ध्रुव नाम का बनेगा। चंद्रमा वृषभ राशि में शाम तक रहेंगे। सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में है और सर्वार्थ सिद्धि योग इस दिन भी बनेगा पूरा दिन। इस दिन का राहुकाल का समय है दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से दो बजकर नौ मिनट तक। इसके अलावा 31 जुलाई के दिन गुरु बृहस्पति के नक्षत्र का भी परिवर्तन है। गुरु बृहस्पति रोहिणी नक्षत्र में चल रहे हैं, लेकिन ये रोहिणी नक्षत्र के अंतिम चरण में, चौथे चरण में प्रवेश करेंगे इस दिन।
अब ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से होने वाला है, क्या चीजें आपके लिए इस तीन दिनों में अच्छी रहेंगी, क्या कुछ आपके पास होगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। इन तीन दिनों की अगर बात की जाए तो देखिए, चंद्रमा की जो स्थिति है वो वृषभ राशि में है। गुरु के साथ चंद्रमा की युति रहेगी तो गज केसरी योग भी बनेगा और इस योग का आपके चौथे घर में बनना बेहद शुभ है, क्योंकि ये आपके धन संपदा का, ये आपके भौतिक सुखों का घर है। ये आपके लिए जो तीन दिन होने वाले हैं आपके करियर के लिहाज से बेहद अच्छे रहेंगे। सबसे पहले हेल्थ की अगर मैं बात करूं तो देखिए, हेल्थ आपकी ठीक ठाक रहेगी। अगर कुछ हेल्थ इशू चल रहे हैं तो वहां आपको थोड़ा ध्यान रखने की जरूर आवश्यकता है। बाकी हेल्थ आपकी अच्छी रहने वाली है और धन संपत्ति के मामले में ये तीनों ही दिन बेहद शुभ रहेंगे। 29 जुलाई सोमवार का दिन है, सावन का दूसरा सोमवार है, भगवान शिव की आराधना का दिन है। योग भी अच्छे बने हुए हैं इस दिन और नक्षत्र भी अच्छा है इस दिन। और इन सभी का जो प्रभाव है वो आपके लिए, जो स्टूडेंट हैं उनके लिए तो काफी अच्छा रहने वाला है, व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए ठीक ठाक है। पारिवारिक स्थितियां आपकी अच्छी हैं। इस दिन आप अपने जो खाली समय होगा उसमें अपने कुछ पेंडिंग कामों को पूरा कर सकते हैं। आपका जो निजी जीवन है वहां भी स्थितियां अच्छी रहने वाली हैं। अब जो 30 जुलाई का दिन होगा ये मंगलवार का दिन है, जो कि मंगला गौरी व्रत के लिए जाना जाता है और ये दूसरा मंगला गौरी व्रत है जिस दिन अपनी विवाह में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए व्रत किया जाता है, उपाय किए जाते हैं। इसके अलावा इस दिन से एकादशी तिथि भी शुरू है, लेकिन एकादशी का जो दिन है वो 31 जुलाई के दिन ही रहेगा और ये कामिका एकादशी होगी। मंगला गौरी व्रत बेहद शुभ ये दिन है। इस दिन योग भी अच्छे बने हैं, गजकेसरी योग तो बना ही है, साथ में सर्वार्थ सिद्धि योग बना है दो दिन लगातार। अब इस दिन जो कुंभ राशि के जातक है उनके लिए स्थितियां काफी अच्छी होने वाली हैं। इस दिन भूमि संपत्ति, भूमि से कुछ किसी तरह का लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। अपने धन को बढ़ाने के लिए आप कुछ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये दिन आपके जीवन में विलासिता लेकर आया है, आनंद की अनुभूति लेकर आया है। आपका जो वातावरण है वो काफी अच्छा रहेगा, आसपास सुख सुविधाओं का भरपूर आनंद आप ले पाएंगे और वित्तीय स्थिति भी अच्छी रहने वाली है। अपने भविष्य को लेकर काफी ज्यादा आप आशावादी रहेंगे और अपने भविष्य को लेकर दृढ़ संकल्पी भी रहेंगे। कुछ ऐसी चीजों से आप जुड़ सकते हैं जिससे आप अपने भविष्य को सिक्योर कर सकें। तो ऐसी चीजों में भी आपका जो दिन है वो बीतने वाला है। जो महीने का अंतिम दिन है 31 जुलाई का दिन, इस दिन एकादशी तिथि है, कामिका एकादशी है।
और ये सावन माह की एकादशी है, सावन माह की पहली एकादशी, तो बेहद शुभ दिन है। इस दिन भगवान शिव के साथ भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी की आराधना करें, पंचामृत से उनका स्नान कराएं, पूजन करें और माँ लक्ष्मी की आराधना के साथ साथ में गरीबों को कुछ न कुछ खाने की वस्तुएं जरूर दान करें। साथ ही मन ही मन नारायण का ध्यान करते रहें, नारायण का ध्यान करते रहें, क्योंकि अभी चतुर्मास भी चल रहा है, तो यहाँ चतुर्मास में भगवान शिव के साथ नारायण की पूजा करना विशेष रूप से महत्वपूर्ण होता है। अगर आपकी वित्तीय स्थिति, आपके करियर और आपके व्यापार की बात की जाए तो अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए आपने जो उम्मीदें बनाकर रखी हैं उन पर आपको मेहनत करके आगे बढ़ना होगा, तभी गतिशील बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। आज आपके कार्यस्थल पर कुछ ईर्ष्यालु लोगों से आपका वाद विवाद हो सकता है, प्रतिद्वंदिता हो सकती है, तो वहां थोड़ी सावधानी जरूर रखनी है। अपने ऊपर भरोसा रखें बस, और साथ में किसी और से उलझने से आपको बचना होगा। अपने सहकर्मियों के साथ बातचीत में खुलापन रखें ताकि किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। कोई भी महत्वपूर्ण कदम आप उठाने जा रहे हैं तो अपने उस बातों पर, अपने उस जो आप डिसीजन लेना चाहते हैं उन पर आपको अच्छे से सोच विचार जरूर करना चाहिए। आपके पास नए विचार होंगे और नए विचार आपको प्रदर्शित आप प्रदर्शित कर पाएंगे। साथ ही अपने लक्ष्य की तरफ भी आप अपने कदम उठा पाएंगे, साहसी कदम उठा पाएंगे। सकारात्मक मानसिकता रहेगी। अगर सामाजिक चीजों की बात करें तो समाज में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। आप अपने कुटुंब में एक अच्छा सामंजस्य बनाकर चलेंगे, क्योंकि चौथे भाव के चंद्रमा हैं और साथ में गुरु भी हैं, तो कुटुंब के साथ एक अच्छी बॉन्डिंग आपकी रहेगी। इसके अलावा यहाँ भूमि भवन से सुख तो है ही, साथ में वाहन का सुख भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और पारिवारिक अगर आपका कोई व्यापार है, आपका पारिवारिक व्यापार से ज्यादा लाभ की उम्मीदें बनी हुई हैं। कुल मिलाकर ये जो तीन दिन है, अगर धन संपत्ति के मामले में बात की जाए तो काफी अच्छे रहने वाले हैं और साथ में आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो भी आपकी अच्छी रहेगी। हेल्थ भी आपकी इन तीन दिनों में अच्छी है, पैसे आने का योग बना हुआ है, धन आने का योग है, तो बैंक बैलेंस भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और साथ में अपने जो आपके रिश्ते हैं उन रिश्तों की तरफ भी आपका फोकस पूरी तरह से रहेगा। कुल मिलाकर अच्छे समय है। भगवान शिव की आराधना और भगवान विष्णु की आराधना के लिए अच्छा है। अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।